तक किया था आज मैं आपको second 22 के बारा में बता रही हूं तो तो सेक्ष नैंट-टी टू जो है वो डील करती है करएं कोपेटी सुसाइटी की रिस्ट्रिक्षण्सवसंन होल्डिंग औफ यह कौन Should जो है वो कितनी शेयर जो है वो होल्ड कर सकता है अगर हम पर्टिकुलर्ली मेंबर्स की बात करें तो जो टोटल शेयर कैपिटल होगा मेंबर्स का वह 150 से ज़्यादा और जो उनका क्लेम होता है क्लेम अफ इंट्रस्ट जो कोई भी इंट्रस्ट के लिए जो वह क्लेम करते हैं वह 1000 रुपे से उपर नहीं होना चाहिए लेकिन अगर हम बात करें उस सुसाइटी की जो फैनेंसिंग बैंक्स में इन्वाल्व यानि जो कोपरेटिव बैंक्स जो ह होते हैं उनके मेंबर जो है वह क्लेम कर सकते हैं शियर्स में अपना इंट्रस्ट वह 5000 रुपीज से उपर नहीं होना चाहिए ठीक है नेक्स आजाता है सेक्षिंट 23 सेक्षिंट 23 डील करता है कि जो ट्रांसफर आफ शियर्स और इंट्रस्ट की कोई भी शियर्स हर आपको पता है कि कोई भी cooperative society कि जो members होते हैं जब वो cooperative society का part बनते हैं उसके साथ associate होते हैं उनके उसमें shares होते हैं तो आप यह section deal करती कि क्या वह अपने shares को transfer कर सकते हैं तो answer is yes वह अपने shares को transfer कर सकते हैं लेकिन वह उतने US Yeah transfer कर सकते हैं जितनी GUY maximum holding होगी ठीक है और दूसरा वो शेयर्स जो है वो तभी ट्रासफर कर पाएंगे अगर वो एक साल तक उन शेयर्स को होल्ड करके रखते हैं उस पर्टिक्लर ससाइटी में तभी वो अपने एक साल के बाद अपने शेयर्स को जो है वो ट्रासफर करेंगे और दूसरा को इसमें आता है कि वो कि को transfer करेंगे क्या वो किसी society को transfer करेंगे तो answer is no वो किसी member of society next member को अपने shares जो है वो transfer करेंगे और third is share transfer करने की इजाज़त approve कोन करता है जो committee होती है society की वो approve करती है कि आप ये shares transfer कर सकते हो या नहीं कर सकते हो next आगे section 26 section 26 deal करता है general body of members यानि cooperative society में ऐसी कौन सी authority होती है जो final finally सारे decision जो मतलब final authority है जो सारे decision वही लेते हैं तो answer is general body of members 26 section 26 deal करता है general members general body of members यह जो general body होती है इसको बनाया जाता है by laws के थू जो cooperative society के जो by laws है जो time being के लिए बनाए जाते है उन्हीं by laws के accordingly जेनल body बनाए जाती है यह smaller body होती है जो consisting होती है काफी delegates के और members के और यह जो है इनके जो functions होंगे इनका जो power होगी वो उन्हीं by laws के according चलेगी और यह जो smaller body है यह इसके जो functions होंगे उनमें addition करनी है या delete करनी है उनके पास से power वो by laws को amend कर करके time to time जो है वो बताई जाती है लेकिन यह जो general body होती है चाहे इसके पास final authority जरूर होती है लेकिन यह कभी भी जो already जो existing committees यह कोई officer है cooperative society का उनको कोई effect नहीं कर सकता उनकी power को effect नहीं कर सकता है लेकिन final authority जो होती है वो general body के पास ही होती है next आता है section 27 section 27 deal करता है annual general meeting से इसका मतलब यह है कि यह जो हर एक cooperative society जो है वो कितनी बार meet करती है तो answer is वो एक साल में एक बार meet करेगी और once in a year उनको meet करना ही होगा यह section 27 कहती है लेकिन main यहाँ पर यह आपको याद रखना है कि इसका purpose क्या है क्यों यह cooperative societies meet करती है तो सबसे पहले इनका purpose यह होता है कि जो भी programs उन्होंने set किये हैं उनको approve करना जो committees ने जो program बनाए हैं या कोई amendments हुई हैं उन सबको approve करना elections करवाना nominate मैंने आपको जैसे बताया थे एक nominated member होते एक elected members होते तो elected members के elections करवाना audit report को consider करना annually किस तरीके से audit किया जाएगा cooperative societies को उनको उनकी consideration करना और सबसे important जो net profit है उसका disposal करना तो यह जो annual meeting है यह हर साल होती है next आता है section 28 section 28 is also important because यह deal करती है special general meeting अभी मैंने आपको बताया था कि एक general meeting होती है जो हर साल होनी ही होनी है इसके इलावा कभी-कभी एक special general meeting भी होती है यह जो general meeting जो होती है वो किसी भी time पे बुलाई यह जरूरी नहीं कि साल में एक बार होगी यह कभी भी जो है वो बुला सकते इस general meeting को और इस general meeting के लिए एक receipt of requisition जो है वो राइटिंग में receipt of requisition जो है वो issue करते हैं registrar उस receipt of requisition को one month के अंदर approve करना होता है यानि one month जैसे यह receipt issue की उसके एक month के अंदर यह meeting जो है वो करवानी होती है लेकिन अगर यह meeting नहीं हो पाती बाइदोवाई किसी भी वज़े से तो registrar या कोई भी ऐसा person जिसको registrar ने authorized किया है वो उसके बिहाफ पे उसके पास power आ सकती है कि फिर वो कभी भी यह meeting जो है वो start जो है वो करवा सकता है इसको convene करवा सकता है लेकिन convention यह है कि meeting करवाने से पहले एक महीना पहले जो requisition है वो दी जाती है members को और उनको बोला जाता है वो यह meeting special meeting जो है वो attend करें next आता है section 29 section 29 बहुत important है क्योंकि यह deal करता है elections and nominations of members of committees कि जो भी committees है cooperative societies की उन cooperative के जो elected members और nominated members के साथ में deal करता है त्योंकि हर एक committee जो cooperatives के साथ deal करते है वो सिर्फ three years के लिए committee बनाई जाती है three years के बाद उस committee को क्या करना होता है change करना होता है लेकिन उसके elections के लिए सबसे पहली जो चीज आपको याद रखने वो यह है कि उसका election वही लड़ सकता है जो उस society का shareholder होगा जिसने shares acquired किये है उस society के वो ही इस meeting को जो है sorry वो ही इस election को जो है वो लड़ सकता है और यह जो elections होंगे वो मैंने जैसे आपको कहा कि हर committee जो है वो तीन साल तक operate करती है यहनी उनके तीन साल होने से पहले यहनी जब 90 डेज रह ज spaghetti तो यह जरूरी होता है कि elections जो है वो करवाए जाए और एक नई committee जो है वो बनाए जाए यह जो committee है अगर इसको बनने से पहले यह थो तीन years हो गए उस से पहले अगर नई committee नही बनाए जाती है तो उस case में government या फिर रेजिस्ट्रार इधर आपको याद रखना पड़ेगा या तो इधर गॉवर्मेंट या फिर रेजिस्ट्रार जो है वो क्या करती है पॉइंट करती है एक बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेटर यानि वो अगर कमेटी नहीं बना पाए किसी भी वजह स हो सकता है तो उसमें जो गर्मेंट होगी या रेजिस्ट्रार जो है थो वो एंपावड हो जाते कि वह एक बोर्ड ऑgel गॉप मैनेजमेंट या थोन ब्रट बनाएंगे और यह जो बोर्ड ऑफ ड्रमान होजमेंट बनाएंगे outside और यह जो बोट अनेजर्ट वह कब तक ये 9 तक काम करेंगे जब तक कि नहीं कमेटी जो है वो बनके नहीं आ जाती तक तक जो है ये काम करेंगे और इनके जो प्रोविजन्स होते हैं ये बोर्ड आफ मैनेजमेंट ये बोर्ड आफ एड्मिस्टेटर्स के ये भी जो है वो बाय लॉस के एकॉर्डिंग चलते हैं ठीक है बार ऑफ बार तो इलेक्शन नॉमिनेशन और कंटीनवेंस एज ए मेंबर अफ कमेटे तो सेक्शन 29 कहता है कि कोई भी पर्सन अधर देन प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सुसाइटी यानि कोई भी ऐसा ऐसा पर्सन जो रिप्रेजेंट करता है किसी भी सुसाइटी को जे कोई पर्सन को भी डिफॉल्ट किया है पैंमेटिय को चोड़ के बाकि जितने भी ससाइटी जगा है अगर उसमें ऐसा कोई fraud उसने किया है दूसरा आ गया कि अगर कोई भी person जो किसी भी society को represent करता है और उसने committee को supersede किया है ठीक है तो उस case में उसको भी क्या कर दिया जाएगा cease कर दिया जाएगा कि वो उस committee का member जो है वो नहीं रहेगा इसके इलावा कोई भी person अगर वो default के साथ साथ अगर वो यह करता है क्या बोलते है इसको यह prejudice करता है या उसने कोई ऐसा decision लिया है जो किसी society के welfare के इलावा कुछ prejudice किया है कोई अपने फाइदे के लिए या किसी को फ नेक्स्ट आजाता है आपका qualification of for members of the committee कि section 29 b कहता है कि ऐसा कौन सा individual है जो कोई officer है या member है committee का वो कौन है जो committee का member बन सकता है तो उस case में इनोंने कहा कि यह सब चीजे कोण decide करेगा यह decide करेगा reserve bank of India यानि की cooperative society में जो committee का membership बनने के लिए qualification decision decide जो है वो reserve bank करेगा वो देखेगा कि क्या जिस person को हम इसका member बना रहे है उसको एक requisite knowledge है उस चीज़ को लेकि को special knowledge या यह जो है experience है या नहीं है यह सब चीजे जो है वो reserve bank देखेगा इसके बाद आ गया section 30 section 30 जो है वो deal करता है committee की suppression के साथ में यानि कि को जो भी committee deal करती है cooperative societies की साथ में उन cooperative committees को किस तरीके से remove करना है तो इसके लिए decision क्योंकि यह बहुत बड़ा decision होता है committee को remove करना या committee को suppress करना तो यह decision जो government जो है वो लेती है या फिर registrar लेगा और वो क्या करेगा कि जिस बरजी नाम से जो है वो cooperative society अगर registered है तो अगर उसने कोई default किया है या फ वो government या फिर registrar जो है वो क्या कर सकता है suppress कर सकता है ठीके और इसका जो main process यह होता है कि जो implementation और cooperative production की वो रुके ना ऐसा हो कि कोई कोई भी cooperative society जो है वो अपनी मर्जी से decision ले ले या according to the rules और by laws के according ना चले इसलिए अगर वो prejudice करती है या फिर वो default करती है तो उस case में उस committee को जो है वो suppress कर दिया जाते है लेकिन सबसे important चीज है अगर वो committee को suppress किया जाता है तो उसके बाद फिर क्या किया जाते है तो सबसे पहले mindfulness करनेका 15 days पहले ही वो notification दिया जाता है और उसके बाद इस committee को जो है वो remove किया जाता है इसके इलाभा एक या एक से ज़ादा administrators जो है वो फिर society उसमें एक board बनाया जाता है और एक या एक से ज़ादा administrators को उसमें appoint किया जाता है और उन administrators का काम है कि society का जो जितना भी काम है उसको संभालना और उस period तक मैंने दो मन्त से ज़ादा जो है वो इसका यह मतलब है कि जब भी कोई committee को remove किया जाएगा उसके बाद एक board बनाया जाएगा उस board में एक या एक से ज़ादा जो administrators होंगे और उन administrators का काम है कि इस society के affairs को continuously चलाते रहना और उनको manage करना लेकिन वो यह सब चीजें जो है वो दो महीने तक कर सकते दो महीने से ज़ादा नहीं कर सकते तो कि दो अगर को किसी भी आगे इसी एक्ट में अगर कोई प्रॉबलम होगी तो आप वो मुझे बता सकते हैं तक क्यों सब्सक्राइब कर सकते हैं